कोरोना का फेर आया संकट बचने के लिए मास्क क्यों है ज़रूरी मास्क पहनने का क्या है सही तरीका मास्क के साथ किन बातों का रखे खाया पुराने या खराब मास्क का कैसे करें उचित निप्टा आप भी जानिये क्या बताया है डबल्यू एच्चों ने कोरोना वारिस महामारे दुनिया भर में एक बार फिर से अपने पैर बसा रही है चीन से निकली ये खतरनाग बिमारी चीन के लिए काल बन दी जा रही है यहारोजाना हजारों नए मामले आ रहे हैं और सैकडों लोगों की मौथ हो रही है ये दावा किया जा रहा है कि अगले तीन महिनों में तीन लाख से ज्यादा लोगों की मौथ हो सकती है चीन में इस बार कोरोना के मुख्य वेरियंट ओमिक्रोन का एक सब वेरियंट बी एफ पॉइंट सेवन तबाही मचा रहा है ये वारस चीन से निकल कर अब भारत सहित कई देशों में भेल रहा है भारत में भी इसके कई मामले सामने आए है इस वेरियंट को लेकर चिन्ता की बात ये है कि इसमें तीजी से भेलने और एक साथ कम से कम 10 से 18 लोगों को संक्रमित करने की शमता है बी एफ पॉइंट सेवन उन लोगों को भी संक्रमित कर सकता है जिन्होंने कोरोना वायरस की दोनों डोस या बूस्टर डोस भी लगवा रखी है राहत की बात ये है कि इसके लक्षन गंभीर नहीं है इससे बचने के लिए कोरोना से जुड़े नियमों का पालन करना ज़रूरी है वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन ने मास्क लगाने सहित कुछ एहम नियम बताए हैं जो कोरोना से बचाव में सहायक हो सकते हैं WHO बार-बार कहता है कि वाइरस के ट्रांस्मिशन को दबाने और जीवन बचाने के लिए मास्क का उप्योग किया जाना चाहिए WHO ने ये भी माना है कि कोरोना के खिलाफ सुरक्षा के लिए अकेले मास्क का उप्योग परियाप्त नहीं है इसके लिए आपको कोरोना से जुड़े अन्य नियमों का भी पालन करना चाहिए WHNS सला दी है कि महामारी के दौरान हर समय मास्क पहनना चाहिए मास्क लगाने और उसे उतारने से पहले और बाद में या किसी भी समय इसे चूने के बाद अपने हाथों को साफ सरूर करना चाहिए सुनिश्टित करें कि ये आपकी नाक, मूँ और थोड़ी दोनों को कवर करता हो जब आप मास्क उतारते हैं तो इसे एक साफ प्लास्टिक बैग में स्टोर करें और अगर ये कपड़े का मास्क है तो इसे हर दिन धुएं और डिस्पोसिबल या मेडिकल मास्क को इस्तिमाल करने के बाद कुड़े दान में फैकिए वाल्व वाले मास्क का इस्तिमाल ना करें WHO के नुस्वार कोरोना के किसी भी वेरियंट से बचने के लिए आपको मास्क पहनने के साथ रोजाना की गतिव विध्यों को लेकर भी सतर्क रहना चाहिए जैसे शारिरिक दूरी, भीड से बचना, अपने हाथों को साफ करना, खांसते सबे, मुँ पर कोहनी रखना और कमरों को अच्छी तरह हवादार रखना WHO और विभेन स्वास्ते विशेशग्यों द्वारा ये हिदायते कोरोना की पिछली लहरों के दौरान भी दी गई थी इन हिदायतों का सही तरह से पालन करने से आप सुरक्षित रह सकते हैं देश और दुनिया की बागी महत्वपून खबरों के लिए देखते रहे हैं नमस्कार